पानी दो थोड़ा हाँ गर्म।
नमस्कार विद्यार्थियों, हिंदी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम अपनी हिंदी कक्षा में विज्ञापन लेखन के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। विज्ञापन लेखन हेतु कुछ नियम व शर्तें होती हैं, जिनके विषय में आज हम जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि विज्ञापन लेखन के लिए विज्ञापन का अर्थ क्या होता है। बच्चों, वी का अर्थ होता है विशेष और ज्ञापन का अर्थ होता है जानकारी या सूचना। अर्थात किसी विषय की विशेष जानकारी देना विज्ञापन कहलाता है। जैसे निरमा की कई बार आपने टीवी पर एडवर्टाइजमेंट देखी होगी, विज्ञापन देखा होगा कि दूध सी सफ़ेदी लाई निरमा, वॉशिंग पाउडर निरमा। यहाँ पर निरमा वॉशिंग पाउडर को बेहतरीन दिखाने के लिए उसकी जो तुलना है वो दूध के साथ करके उसकी गुणों पर प्रकाश डालने की कोशिश की गई है। तो बच्चों, यही होता है विज्ञापन लिखने का महत्व। विज्ञापन लिखने के लिए कुछ विशेष जानकारी देना और उसकी, उसको रुचिकर बनाना एक विज्ञापन का महत्व होता है। तो ये हमारे जो कक्षा दसवीं में एक पेपर के दौरान पाँच नंबर का एक प्रश्न रहता है, जहाँ पर हमें किसी दिए हुए टॉपिक पर विज्ञापन लिखना होता है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि वी वी क्या अर्थ होता है, क्या मतलब विशेष, और ज्ञापन का अर्थ होता है जानकारी। तो अब हम बात करते हैं विज्ञापन के लिए कुछ नियमों की। सबसे पहली बात है कि विज्ञापन को लिखने के लिए सबसे पहले हमें, हमारे पास रोचक सामग्री हो कि देखने वाला या सुनने वाला उसमें रुचि ले। वाक्य सरल, स्पष्ट व छोटे होने चाहिए कि जितने छोटे और आकर्षक हमारे पास वाक्य होंगे, सुनने वाले को उतने ही अच्छे लगेंगे। विश्वसनीयता विश्वसनीयता, विश्वस का मतलब होता है कि जो भी हम मतलब विज्ञापन जिस विषय पर लिखा जाता है उसमें सच्चाई ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए, तो ताकि उस पर विश्वास किया जाए और उस बात को समझा जाए। छूट अवश्य रखें। हमारा विज्ञापन का मतलब होता है कि उसको आकर्षक बनाना, ग्राहक का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना। तो उसमें एक सबसे बड़ा जो अहम बिंदु होता है वो होता है छूट। तो हमारे विज्ञापन में छूट का होना आवश्यक है। उसके बाद उत्साहवर्धक शीर्षक। शीर्षक सबसे जब हम विज्ञापन लिखना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम विज्ञापन उसके शीर्षक के विषय में बात करते हैं। तो शीर्षक जो है वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए, बहुत ही आकर्षक होना चाहिए, ताकि शीर्षक के पढ़ते ही मन में उसके अंदर उत्सुकता जाग जाए। और कुछ महत्वपूर्ण बातें और भी होती हैं। सबसे पहले जानकारी लाभकारी हो कि जो भी हम अपने विज्ञापन में किसी भी विषय पर जानकारी देने की कोशिश करते हैं तो वह जानकारी ग्राहक या सामने वाले के लिए लाभकारी होनी चाहिए। रुचि के अनुकूल हो, यानी कि जिस तरह का समाज में प्रचलन हो उसके अनुसार हमें उस अपने विज्ञापन में आकर्षक रुचि को देखते हुए उसकी जो है वो भाषा कौशल उसके होने चाहिए विज्ञापन के। आकर्षक चित्र और विज्ञापन में आकर्षक यानी कि देखने के लिए चित्र का होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि चित्र से भी मनुष्य का ध्यान बहुत विज्ञापन की तरफ़ आकर्षित होता है। तो उसमें इसका क्या नाम है, चित्र का होना बहुत ज़रूरी है। और संपर्क सूत्र संपर्क सूत्र यानी कि फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी या पता या दुकान नंबर, जो भी कुछ हो वह अवश्य रखना चाहिए, क्योंकि सारी जानकारी प्राप्त करने के बाद संपर्क सूत्र ही वो माध्यम है जो ग्राहक को उसके विज्ञापन लेखन तक भिजवाता है, पहुंचाता है।